Makar Sankranti special आज बना रहे हैं हम तिल गुड़ के लड्डू। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले लेंगे हम कढ़ाई में। मैंने एक कप तिल लिए हैं। ये देसी वाले तिल है गाइस, आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप ले सकते हैं। तो चलिए इसे हमें अच्छे से भुनना है। देखिए ये जो तिल है इनको भुनने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, लेकिन हमें इसे धीमी आंच पर भुनना होता है गाइस, क्योंकि ये जलने तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए। अगर जलेंगे तो इनका स्वाद बिगड़ जाएगा और जिससे फिर आपके जो टेस्टी वाले लड्डू है वो अनटेस्टी हो जाएंगे। कैसे? वो थोड़ा कड़वे से लगेंगे। इसीलिए इसको भुनना बिल्कुल धीमी आंच पर दो से तीन मिनट में ये भुन जाते हैं। तो देखिए इसी तरह से हमें भुनना है और लेकिन लगातार चलाते हुए तिल को हमें बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और ये उड़ने लगती है, जैसे भुनती है ना तो ये चटकने लगती है, चट चट की आवाज़ें आती है। और देखिए हाथ को बचा कर कीजिएगा, कभी-कभी होता है ना हाथ पर मुंह पर ये ऐसे चटकने लगती है और उड़ के आ जाती है, तो उससे ये हमारा हाथ और मुंह जला सकती है, तो इससे भी थोड़ा सावधानी बरतेगा। देखिए इसमें से अच्छे से धुआं उठ रहा है और एक काफ़ी अच्छे से भून चुकी है, हल्की ब्राउन भी हो चुकी है और ये फूल जाती है। अब चलिए ये हो चुके हैं, गैस को करते हैं बंद और इसे हमें निकालना है एक अलग बर्तन में, चाहे कोई भी बर्तन ले लीजिए, प्लेट वगैरह किसी भी बर्तन में, और इसे हमें थोड़ा सा फैला देना है इसी तरह से और बस इसे ठंडा होने देते हैं। तब तक अब हम क्या कर लेंगे, उसी कढ़ाई में ले रही हूँ मैं एक कप मूंगफली के दाने। तो गाइस जितने हमने तिल लिए ना उतने ही मैंने मूंगफली के दाने लिए हैं। वैसे इसकी मात्रा आप कम ज़्यादा कर सकते हैं जैसे आपको पसंद है, लेकिन दोनों की मात्रा अगर सेम रहेगी तो हमें गुड़ को लेने में भी आसानी होती है। वैसे आप चाहे तो इसे भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो देखिए अब जो मूंगफली है इसे तो आप लोग क्या करते हो ना, धीमी आंच पर नहीं भूनते हो क्योंकि इसे समय लगता है भुनने में, तो आप लोग तेज़ आंच कर देते हो। और फिर ये जो मूंगफली है ये भून तो बड़ी जल्दी जाती है, लेकिन उसका फिर वो स्वाद टेस्ट जो है वो नहीं आता है जो आना चाहिए। तो इसे भी हमें ना मीडियम गैस या मीडियम से थोड़ा स्लो कर दीजिए और उस पर भुनिए, क्योंकि ये समय ज़्यादा लेगी, ज़्यादा भी नहीं, चार पाँच मिनट में ये भुन जाती है। लेकिन इसे हमें हल्का हल्का भुनना है। इसके जो मूंगफली के दाने हैं वो जलने तो बिल्कुल नहीं चाहिए। तिल हो या मूंगफली के दाने हो, ये दोनों भी जलने बिल्कुल भी नहीं चाहिए। और देखिए मैं आपको आगे दिखाती हूँ इसका कलर कैसा होना चाहिए, तब तक हमें इसे भुनना है। वैसे इसकी तो सबसे बड़ी जो पहचान है ये यही है कि देखिए जैसे ये मूंगफली के दाने भुन जाते हैं इस तरह से इनका मुंह खुल जाता है और इनमें भी चट चट की बहुत तेज़ आवाज़ आने लगती है।
और इनका जो कलर है हल्का सा ये भी ब्राउन हो जाता है। अगर आप ज़्यादा भुनेंगे, ज़्यादा जलाएंगे तो फिर वो जल जाएंगे। जो ऊपर की जो ये लेयर है ना, इनकी वाली जो छिलके हैं, ये काफ़ी काले काले से हो जाते हैं। तो वैसा बिल्कुल नहीं करना है गाइस, इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ कि इसे थोड़ा देर लगेगा, चलेगा, लेकिन इसको अच्छे से भुनना। अब आप देख सकते हैं इसका जो कलर है ब्राउन भी हो चुका है और ये बिल्कुल जले भी नहीं है और बहुत अच्छे से भुन चुके हैं। चलिए इन्हें भी हम निकाल लेते हैं अलग प्लेट में। और देखिए इसी तरह से हमने इसे भी निकाल लिया है। इसे भी अच्छे से हमें फैलाकर और इन दोनों को हमें अच्छे से ठंडा करना है। बिल्कुल बहुत अच्छे से ठंडा हो जाना चाहिए। वैसे तो अभी सर्दियों के दिन चल ही रहे हैं तो ये काफ़ी जल्दी ठंडे हो जाएंगे, नहीं तो आप पंखा चलाकर भी रख सकते हैं। देखिए कुछ ही देर में जब ठंडे हो चुके थे तो मैंने इसके छिलके हटा दिए हैं मूंगफली के। देख सकते हैं आप लोग कितने मस्त ये हमारे मूंगफली के दाने भून चुके हैं। अब हमें लेना है गुड़। तो गुड़ को मैंने अच्छे से कद्दूकस करके या काट कर लीजिए, जैसे भी आपको लेना हो, और इसे एक कप का भर कर लीजिए। अच्छे से मैंने दबा दबा कर भर कर लिया है। और अब लेंगे हम मिक्सी का जार। तो एक कप तिल और एक कप मूंगफली के लिए हमने एक कप का रेशो रखा है, ये सही है। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो इसको और थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, यानी जो एक कप है उसको डेढ़ कप भी आप ले सकते हैं, लेकिन ज़्यादा मीठा हो जाएगा तो उस हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब देखिए मैंने लिया है मिक्सी का बड़ा वाला जार। अगर आपके पास है तो आप एक साथ इसे पीस सकते हैं। अगर छोटा वाला जार ले रहे हैं तो आप उसको दो या तीन बार करके भी पीस सकते हैं। लेकिन पीसना कैसे है, आधी मूंगफली, आधे तिल और आधा गुड़ इस तरह से डालकर और फिर पीसिए। मैंने अब देखिए सारी मूंगफली, सारा गुड़ थोड़ा थोड़ा करते हुए लेयर पे लेयर बनाते हुए और इसके ऊपर एक के ऊपर एक डालकर अब मैं इसको पीस लूँगी। पीसना कैसे है, पल्स मोड पे जो मिक्सी चलाएंगे उसको बंद चालू बंद चालू इस तरह से करेंगे और फिर पीसेंगे, एक जैसा नहीं करेंगे। तो देखिए इससे क्या होगा ना, हमारा गुड़ भी अच्छे से इसके अंदर मिल जाएगा और जो तिल मूंगफली ये सब एक साथ एक जैसे मिल जाएंगे, तो आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और इसकी वजह से क्या होता है ना, हमें चाशनी भी नहीं पकानी पड़ती है, यानी बिना चाशनी के, बिना चीनी के और गुड़ से आप आसानी से लड्डू बना सकते हैं। क्योंकि बहुत बार झंझट होता है ना कि गुड़ को कौन पकाए, फिर गुड़ का वो पकने के बाद उसको हमें चेक करना होता है। कई बार वो उसमें आप मिस्टेक कर जाते हो, वो नहीं होता है, और गरम-गरम में लड्डू बांधना होता है तो बहुत बार हाथ जलते हैं, तो वो भी आप नहीं करना चाहते हो। तो ये बहुत ही सिंपल तरीका है। अगर आपके पास ये जो मूंगफली और तिल पहले से भुने हुए रखे हैं तो ये सिर्फ पाँच मिनट में बन करके तैयार हो जाते हैं। इनको ज़्यादा समय बिल्कुल नहीं लगता है। तो इस Makar Sankranti पर आप ज़रूर बनाइए। वैसे भी अब मौसम काफ़ी बदल रहा है, तो ऐसे मौसम में हमें हेल्दी चीज़ें ज़रूर खानी चाहिए। इसीलिए Makar Sankranti पर ये खास करके बनाए जाते हैं, बहुत स्पेशल होते हैं गाइस। तो ज़रूर बनाइए और बच्चों को ज़रूर खिलाइए।
क्योंकि इस मौसम में बच्चों की तबीयत ज़्यादा ख़राब रहती है तो उन्हें इन चीज़ों की काफ़ी सख्त ज़रूरत होती है। इनमें बहुत ही गुण पाए जाते हैं, इसीलिए इनको बनाकर ज़रूर खिलाइए। देखिए अब मैं ये सारे के सारे लड्डू बना लिए हैं मैंने और बहुत आसानी से बन जाते हैं। ना ये चपटे होंगे, ना ये फ्लैट होंगे, जैसे बनाए हैं ये वैसे के वैसे ही रहते हैं और आप इसे आराम से एक महीने तक स्टोर कर कर भी खा सकते हैं। वैसे बनने के बाद तो बचते ही नहीं है, तो स्टोर करने का मतलब भी नहीं है। लेकिन कई बार होता है कई घरों में ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर रखे जाते हैं तो आप एक महीने तक आराम से खा सकते हैं। देखिए एकदम सॉफ्ट मुलायम, बिल्कुल मुंह में जाते ही घुल जाए ऐसे ये बने हैं गाइस। तो ये सिंपल तरीका आपको कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको ऐसी आसान रेसिपीज़ हमेशा मिलती रहे गाइस। और चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना ये सब फ्री है गाइस, तो कोई कंजूसी मत कीजिए और हमारी मेहनत को देखते हुए एक लाइक तो कर ही दीजिए। तो देखिए मैंने इसे इस तरह से बना लिए हैं और काफ़ी बहुत टेस्टी बनते हैं गाइस और काफ़ी जल्दी बन जाते हैं, तो कोई टेंशन ही नहीं है, आप भी आराम से बना सकते हैं। और जब ये बनाकर आप रखेंगे ना तो यकीन मानिए ये तुरंत ही ख़त्म हो जाएंगे। और अगर आपने मूंगफली और तिल को पहले से भून कर रख लिया तो ये बनाने में ज़्यादा झंझट होती ही नहीं है। सिर्फ पाँच मिनट में हमारे ये लड्डू बन कर के रेडी हो जाते हैं। तो गाइज़ आपको हमारी आज की ये रेसिपी कैसी लगी, Makar Sankranti special तिल वाले लड्डू कैसे लगे ज़रूर बताइएगा। चलिए फिर मिलते हैं ऐसे ही आसान रेसिपी में अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।